श्री नव यूवक मित्र मंडल गणेशोस्व समीती द्वारा लगतार 40 वर्षों से श्री गणेश पर्व बले धुमधाम से मनाया जा रहा है जिसमें प्रमकरूप से आकर्शन का केंदर प्रसिद भजन गायक शैनाज अक्तर अपनी प्रस्तोती देदने पहुँच रही है जिसको लेकर समीती के प्रदिकारियों ने प्रेसवारता लेकर जानकारी दी 36 गड़ की धार्मिक नगरी दुर्ग में श्री नव युवक मित्र मंडल गणेशोसव समीती के द्वारा श्री गणेश पर्व के आवसर पर भव आयुजन करने के तयारी की जा रही है इसी कड़ी में समीती द्वारा इस बार प्रसिद भजन गाई का शहनाज अख्तर जोकी जवलपूर से हैं उनकी प्रस्तूती देने दुर्गाधाम पुरानी गण्जमंडी गण्जपारा दुर्ग में समीती द्वारा उन्हें बुलाये गया है गोर्तलब है कि नव्युवक मित्र मंडल गणेशोसो समीती चांदनी चोग गंजपारा दुर्ग द्वारा इस वर्ष भी शी गणेश पर्व बड़े ही धुमधाम से मनाया जा रहा है इसमें शीगनेश की 12 फिट की विशाल मूर्ती स्थापित की गई है जो की 36 के प्रसिद्ध मूर्तिकार राधेश्याम चक्रधारी थना द्वारा बनाए गई है साथी मूर्ती में नागपूर के कलाकारों के द्वारा नग के नकाशी की गई है और विशाल पंडाल के साथ आकरशक लाइट लगाई गई है जो की इन दिनों आकरशन का केंदर बनी हुई है इस आउसर पर मीडिया से चर्चा करती हुए समीती के बंटी शर्मा ने बताया कि समीती द्वारा 6 सितंबर मंगलवार को प्रसिद भजन गाई का शहनाज अक्तर जबरपूर द्वारा भजनों की मद्धूर प्रस्तूती दी जाएगी काईकरम में मुख्य अतिती छत्तिगर के शस्वी मुख्यमंत्र हुपेश बगेल अध्यक्षिता तामधसाहु एवं विशेज अतिती अरणबूरा सहीर अनने लोग सामिल रहेंगे जिसमें पुरे देश की सुप्रसिंत गाईका सेनाज अक्तर पर इस वर्स बुलाया गया है जो की लगबद 20 वर्स वाद दुर्ग सहर में अतना प्रस्तूती देने आ रही है समिती द्वारा पुरे दुर्ग सहर और दुर्ग जिले के लगबद 20,000 धर्म प्रेमियों के बैठने की वेवस्ता पुरानी गंधिमंडी दुर्गा दाम गंजपरा दुर्गों में या आयोजन होना है जिस पर की गई है पति वर्ष गंजपरा दुर्गा सुजटौ समिती द्वारा जो आयोजन होता है इस वर्ष गंधमंडी में ही या आयोजन किया गया है गड़ेश पर्वों के उसर पर महा भंडारा का आयोजन के साथ सद महा आरती और अभिशेख पुजन का भी आयोजन स्री नौयोग मित्र मंडल गड़ेश उस्तो समिती चानली जोग दोर गड़ा आयोजित किया गिए समिती द््वारा एक विशेश तोर पर अभियान चला कर सभी गड़ेस्पंडलों में जा जाकर एकर नुरोग किया जा रहा है पितर पक्ष को देखते हुए पूरू में पितर पक्ष में गड़ेश वी सर्जन होता था बहराल कायकरम में सभी लोगों की भागिदारी बढ़ चड़ कर रहेगी Grand A.C.N. News के लिए दुर्ग से नसीम फारू की की रिपोर्ट